आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। और जैसे कि आप सभी लोगों को मालूम चल गया होगा कि आपका जो है अलॉटमेंट लेटर जारी हो चुका है। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं एक बच्चे का यहाँ पर अलॉटमेंट लेटर रखा हूँ और सारी प्रक्रिया जो है आपको बताने वाला हूँ। उससे पहले जो है आप सभी लोगों को आवश्यक निर्देश एवं सूचना के ऊपर हम बात कर ले कि आपको जो है admission की प्रक्रिया के दौरान क्या क्या चीज़ें करनी है, क्या क्या नहीं करना है, वो सारी बातों को समझ ले, बेहद ज़रूरी है admission से पहले। और साथ ही साथ इसके बाद जो है स्लाइड अप के ऊपर वीडियो आएगी, जिसमें जो है स्लाइड अप की प्रक्रिया के बारे में जानेंगे और इसमें भी जो है स्लाइड अप के बारे में जानेंगे और आपकी डॉक्यूमेंट के बारे में जानेंगे, जो कि आपके यहाँ पर लिखा हुआ है आवश्यक निर्देश एवं सूचना में। सबसे पहले कौन नंबर यहाँ देखिए, जैसे कि मैं आपको बता दूं, यहाँ कौन नंबर देखिए क्या बोल रहा है कि आप ध्यानपूर्वक रहिएगा। आवेदक आवेदिका आवंटित महाविद्यालय में नामांकन हेतु जो आपका रेफरेंस आईडी बारकोड युक्त चुने जाने संबंधित जो आपका इंटीमेशन लेटर एवं पूर्वों से भरे गए सामान्य आवेदन जो कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म के प्रति निश्चित रूप से ले जाएंगे। मतलब कहने का अर्थ है कि जो आपका ये आज जो अलॉटमेंट लेटर जारी हुआ है और इससे पहले जो है आपने काउंसलिंग किया था जिसमें आपने कॉलेज चुना था, इसका जो है छाया प्रति आपके पास होना जरूरी है। समझ गए मेरी बात को। जो भी आप admission कोड admission लेने जाएंगे जिस कॉलेज में, तो आपको देखिए रेफरेंस आईडी बार कोड यहाँ पर लिखा हुआ ना, मैं आपको दिखा दूँ कि ऊपर जो है यहाँ पर एक बार कोड दिया है, जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर जो है देखिए एक बार कोड आपको यहाँ पर नजर आ रहा है। ये देखिए आपको जो है कि यहाँ पर बार कोड नजर आ रहा होगा, मैं इसे कलर भी कर दूँ, ये देखिए बार कोड आपको, ये बार कोड के आधार जरूरी है, तो ये आपका बार कोड ले जाना है। मतलब ये इसका दोनों पेज आपको क्या करना है कि पीडीएफ निकलवा लेना है, इसका प्रिंट करवा लेना है। साथ ही साथ आपने जब काउंसलिंग किया था तो काउंसलिंग के समय क्या हुआ था कि आपको जो है कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म जो सीएएफ था, याद कीजिएगा, जिसमें आपके नेम थे, कॉलेज अलॉटमेंट जितना आपने दिया था तीस कॉलेज पंद्रह कॉलेज, उसका आपको पीडीएफ ले जाना है। मेरी बात को समझिएगा ध्यानपूर्वक, समझ गए। ये होने के बाद देखिए दूसरा क्या बोल रहा है, यहाँ पर ख नंबर देखिए आपका क्या बोल रहा है। ख में बोल रहा है कि आवेदक आवेदिका नामांकन कराने से पूर्व आवंटित जो आपका प्रशिक्षण महाविद्यालय में उपस्थित होकर शुल्क एवं अन्य सभी प्रकार की जानकारियां प्राप्त कर लेंगे। जैसे कि मैं आपको बता दूं कि जो आपका लेटर आज आ चुका है और जो है आपको जिस जो भी कॉलेज आपको आवंटित हुआ है वहां पर क्या करें कि आप पहले जाकर, अगर आपके नज़दीक है तो जाकर पता कर ले कि आपको जो है उस कॉलेज में admission के दौरान क्या-क्या लग रहा है, कितने पैसे लग रहे हैं, किस तरह से लग रहे हैं, वो सारी जानकारियाँ जो है आपको लग, जो भी लगने वाले हैं वो जाकर जो है पहले ही जानकारियाँ प्राप्त कर ले। ये बातें यहाँ पर कही गई है। अगर नहीं भी जा पाते हैं तो कोई बात नहीं, आप जिस दिन जाएंगे उस दिन आपको जानकारी प्राप्त हो जाएगी। इसीलिए आपको जो है admission का जो डेट दिया है वो चार से पाँच दिन दिया गया है। समझ गए मेरी बात को समझिएगा। ये होने के बाद देखिए गौ नंबर में क्या बोला जा रहा है। गौ नंबर जो है आपका इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि गौ नंबर में जो है सारे वो डॉक्यूमेंट की बात की गई है जो कि आपको admission प्रक्रिया के दौरान लगेगा। यहाँ देखिए, अब आपके देखिए आपको आवंटित प्रशिक्षण महाविद्यालय में नामांकन के समय जांच के लिए उन मूल अभिलेखों ले जाना होगा जो नामांकन के लिए आवश्यक है। समझ गए। जैसे डीएलएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2022 का स्कोर कार्ड, समझिएगा आपको पास स्कोर कार्ड होना जरूरी है, मतलब कि जो आपका मार्कशीट आया था, स्कोर कार्ड आया था, वो जरूरी है। समझिएगा, मैं एक एक बात को समझाऊंगा।
बारहवीं बोर्ड परीक्षा का अंक पत्र, मूल प्रमाण पत्र, जो आपने इंटर किया है उसका अंक पत्र और मूल प्रमाण पत्र, विद्यालय महाविद्यालय पर त्याग पत्र जो कि सीएलसी होता है या टीसी होता है, ये होना जरूरी है। प्रवचन प्रमाण पत्र, समझ गए, ये भी आचरण प्रमाण पत्र, और फिर जो है आपका पासपोर्ट आकार के पांच रंगीन फोटो, जाति प्रमाण पत्र तथा देखिए यहाँ पर तथा अन्य पत्र जो महाविद्यालय द्वारा मांगी जाएगी। देखिए जो इंपॉर्टेंट है यहाँ पर लिख दिया गया है। अब यहाँ पर बात आता है डॉक्यूमेंट को लेकर कि उन बच्चों का जो डी डी एल एड करना चाहते हैं और जिनका आ गया है अलॉटमेंट लेटर और जो ग्रेजुएशन पास आउट है तो उनका ग्रेजुएशन और ट्वेल्व का डॉक्यूमेंट लगेगा, और जो बच्चे ट्वेल्व पर हैं तो उनका ट्वेल्व और टेंथ का डॉक्यूमेंट लगेगा। और डॉक्यूमेंट में क्या मांगा गया है वो तो सारी प्रक्रिया मैंने आपको बता दिया है, लेकिन जो यहाँ पर देखिए डी एल एड, देखिए सोचिएगा, समझिएगा और सोचिएगा भी। यहाँ पर देखिए क्या बोला गया है, डी एल एड का जो है संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2022 का स्कोर कार्ड, आपको स्कोर कार्ड लेना है, बारहवीं का जो है आपका अंक पत्र और फिर मूल प्रमाण पत्र, फिर आपको जो है सीएलसी चाहिए या टीसी चाहिए, फिर आपको जो है प्रवचन प्रमाण पत्र, फिर आपका जो कैरेक्टर है वो सब चाहिए, फिर आचरण प्रमाण पत्र, पासपोर्ट साइज जो है आपके पांच रंगीन फोटो और जाति प्रमाण पत्र और अन्य प्रमाण पत्र जो कि महाविद्यालय द्वारा माना जाएगा, जिसमें आपका मेडिकल सर्टिफिकेट हो जाएगा, शपथ पत्र हो जाएंगे, टेंथ का भी कुछ पत्र हो जाएंगे, ये सब आपको याद रखिएगा, ये जरूरी है। बातों को समझ लिए, आगे बढ़ते हैं। यहाँ घ नंबर देखिए, पर देखिए प्रशिक्षण महाविद्यालय में नामांकन के पश्चात आवेदन द्वारा किए गए मूल अभिलेखों से विद्यालय महाविद्यालय द्वारा निर्गत पत्र देखिए प्रत्याग प्रमाण पत्र, प्रजनन प्रमाण पत्र संबंध महाविद्यालय द्वारा रख लिए जाएंगे। कहने का मतलब है कि जो भी एडमिशन आपका होगा जिस कॉलेज में, वहां पर क्या है कि विद्यालय और महाविद्यालय द्वारा निर्गत जो प्रमाण, जो प्रत्याग पत्र प्रमाण पत्र या प्रयोजन प्रमाण पत्र और जो आपका सहित महाविद्यालय द्वारा जो है रख लिया जाएगा, मतलब जो भी आपके डॉक्यूमेंट है ना ओरिजिनल वो रख लिया जाएगा, देंगे नहीं, आपको वेरिफिकेशन होगा और डॉक्यूमेंट जो है वही रखेंगे। ये बात को पहले समझ लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए आगे आपका जो है क्या है, यहाँ पर आपको हम बताते हैं। यहाँ देखिए थोड़ा मैं कलर चेंज कर लूँ। यहाँ पर देखिए अंग नंबर, यहाँ पर बोला जा रहा है कि नामांकन के समय अगर प्रशिक्षार्थियों द्वारा या प्रशिक्षण महाविद्यालय द्वारा हेतु कुछ अभिलेख की मांग की जाती है तो नामांकन के पूर्व जाकर, देखिए नामांकन के पूर्व जाकर संबंधित महाविद्यालय से जानकारी इकट्ठा कर ले तथा अभिलेखों को महाविद्यालय में उपलब्ध कराए। मैं इसलिए कहा गया है कि जिस कॉलेज में आपको जहां भी अलॉट हुआ है वहां एक दिन पहले चले जाए। मान ले कि अभी चार दिन एडमिशन होगी तो कल एडमिशन नहीं करना, घबराना नहीं है, आपको कॉलेज आना है, सारी डॉक्यूमेंट जो भी चीज़ें वहाँ लग रही है वो सारी जानकारी आपको प्राप्त कर लेना है, फिर जो है वो सारी डॉक्यूमेंट को उपलब्ध कराकर फिर कॉलेज आना है। ताकि देखिए यहाँ पर साफ तौर पर बोल दिया गया है कि जो भी विद्यालय के द्वारा मांगा जाएगा उसको जो है आपको देना है। तो ये बातें यहाँ पर कही गई है। चौथा नंबर में देखिए क्या बोला जा रहा है, तो यहाँ देखिए आवेदन आवेदिका का सलाह दी जाती है कि नामांकन की तिथि अन्य औपचारिक के लिए अन्य संबंधित प्रशिक्षण महाविद्यालय से संपर्क करना चाहिए और नामांकन की प्रक्रिया से संबंधित जानकारी प्राप्त कर लेना चाहिए। अगर चयनित आवेदक आवेदिका आवंटित प्रशिक्षण संस्थान नामांकन नहीं लेते हैं तो वर्तमान सत्र में उनका नामांकन पोर्टल पर से हटा दिया जाएगा और संभावित अगली सूची में भी उनका नाम विचार नहीं किया जाएगा। कहने का मतलब है कि जिन बच्चों का आवे जिन बच्चों का लेटर आ चुका है, जिन बच्चों का कॉलेज आ चुका है, तो उन बच्चों को admission करवाना है। और मैं आपको बता दूं कि स्लाइड अप भी अगर करवाना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले admission करवाना होगा। ये बातें मैं आपको दिखाऊंगा अभी, आप टेंशन नहीं लीजिएगा। अभी हम इस बातों के ऊपर चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर साफ तौर पर कहा गया है कि जिन बच्चों को मतलब कि नाम आ चुका है उनको जो है संस्थान में नामांकन नहीं करवाते हैं तो उनका जो है वर्तमान सत्र में जो है पोर्टल पर से हटा दिया जाएगा और अगली सूची में भी जो है उनका नामान नाम पर विचार नहीं किया जाएगा। मतलब कि अगर आपका फर्स्ट लिस्ट में नाम आ गया है तो आपको कॉलेज जाना है, वहाँ पर admission लेना है। अगर नहीं लेना चाहते हैं तो आपका नाम हटा दिया जाएगा। और जिन बच्चों को स्लाइड अप करना है उसके ऊपर हम बात करेंगे। स्लाइड अप में यह कहा गया है कि जिन बच्चों का जो भी कॉलेज आवंटित हुआ है वहां पर admission ले ले और स्लाइड अप करे, ताकि जब सेकंड लिस्ट में अगर सीट खाली रहे तो उन्हें जो है वो कॉलेज मिलेगा, नहीं तो पहला वाला कॉलेज जिनका admission हो चुका है वो फाइनली वही मिलेगा। और इसके पहले जो नोटिस आई थी उसमें कही गई थी कि आप स्लाइड अप करेंगे तो दूसरा जो मिलेगा उसी में आपका admission होगा, पहला वाला हट जाएगा। लेकिन इसमें यह बोला गया है कि सबसे पहले जो है आपको admission लेना है जिस कॉलेज में आपका नाम आया है, फिर आपको स्लाइड अप करना है। और स्लाइड अप में अगर आपको कॉलेज मिलता है तो फिर आपको कॉलेज चेंज कर दिया जाएगा, नहीं तो फिर आपका उसी कॉलेज में admission रहेगा। अगर आप स्लाइड अप के दौरान admission नहीं करवाते हैं या उससे पहले admission नहीं करवाते हैं तो आपको स्लाइड अप नहीं होगा और अगली सूची में आपका नाम नहीं आएगा। अभी हम आपको दिखाने वाले हैं, टेंशन नहीं लीजिएगा। देखिए अगला जो है आपका यहाँ चौ नंबर क्या बोल रहा है देखिएगा। चौ नंबर जो यहाँ पर बात बोला जा रहा है कि अतः आपको सूचित किया जाता है कि जिन प्रशिक्षण महाविद्यालय में नामांकन में आपका चयनित हुआ है, आप दिनांक जो है सत्रह तारीख से लेकर, देखिए सत्रह से लेकर तेईस तक जो है प्रशिक्षण महाविद्यालय में सर्वप्रथम नामांकन करा ले। ऐसा होने पर आप अगले नामांकन सूची जारी होने प्रशिक्षण महाविद्यालय चयन होने स्थिति में नामांकन ले सकेंगे। मतलब मेरी बात को समझिएगा, मतलब सबसे पहले बोला गया है कि सत्रह से लेकर तेईस तक जो है उस महाविद्यालय में जो है क्या करे कि नामांकन करा ले। ऐसा होने पर आप अगले नामांकन सूची जारी होने पर उसी प्रशिक्षण महाविद्यालय में चयन होने की स्थिति में नामांकन ले सकेंगे, जिसके लिए आपको स्लाइड अप अप देखिए विकल्प की सहमति दी गई है, मतलब स्लाइड अप कर सकते हैं। यदि आप निचली प्राथमिक वाले विकल्प के लिए भी चयनित होते हैं तो उन प्रशिक्षण महाविद्यालय में नामांकन अवश्य करा लेने चाहिए ताकि आपको स्लाइड अप उपयोग किया जा सके और उसके आधार पर संभावित अगली सूची के द्वारा जो है उत्तर विकल्प में संस्थान में देखिएगा संस्थान में आवेदिका का इंटरमीटर यहाँ पर कट गया है थोड़ा सा, आवेदिका का जो है नाम वहाँ पर दे दिया गया है, समझ गए। यहाँ पर बोलने का अर्थ वही है कि आपको जो है क्या है कि देखिए यहाँ पर बोला गया है कि आधार पर संभावित अगली सूची कि आपके द्वारा दिए गए उत्तम विकल्प में संस्थान में आपका नामांकन बदल दिया जाएगा या हो जाएगा अगर अगर सीट खाली रहा तो। मेरी बात को समझिएगा, आपको नीचे यहाँ दिखेगा, मतलब कहने का मतलब है स्लाइड अप की जो बात कही जाई है कि आपको बोला गया है कि जो भी आपको यहाँ विकल्प पहला वाला में मिला है उसमें आपको क्या करना है कि admission ले लेना। देखिए यहाँ पर देखिए आप अगले नामांकन सूची जारी होने पर उस महाविद्यालय में चयनित होने की स्थिति में नामांकन ले सकेंगे, जिसके लिए आपको स्लाइड अप विकल्प की सहमति दी गई है। यहाँ पर भी बोला गया है कि दिनांक कितना से इतना तक उन महाविद्यालय सर्वप्रथम नामांकन करा ले। ऐसा होने पर आप अगले नामांकन सूची जारी होने पर प्रशिक्षण महाविद्यालय में चयन होने की स्थिति में नामांकन ले सकेंगे। समझ गए, मतलब कहने का स्लाइड अप का अर्थ यही है कि आपको जो है पहला जो कॉलेज मिला उसमें admission करवा लेना है और फिर जो है आपको स्लाइड अप करना है, ताकि जब अगले राउंड में आपका नाम हो तो आप स्लाइड अप के जरिए जो है कॉलेज को बदल सकते हैं। आपको पैसा फिर से नहीं देना है, आपको एक ही बार पेमेंट लगेगा admission में। अगर आपके गवर्नमेंट प्राइवेट में भी है तो प्राइवेट का अगर लगता है तो कर सकते हैं स्लाइड अप, नहीं तो आपको उसी कॉलेज में आवंटित रहेगा। लेकिन जो बच्चे स्लाइड अप मतलब admission नहीं करवाते हैं और स्लाइड अप करते हैं तो उनका सेकेंड लिस्ट में अगर नाम आ गया तो ठीक है, और नहीं आता है तो फिर उनको कहीं नहीं होगा। तो इसीलिए जो ये बोर्ड साफ पर कह दिया है। आगे हम अब एक और दिखा दें आपको, यहाँ देखिए एक और बात जो यहाँ पर कही गई है, देखिए छह नंबर में स्लाइड अप प्रक्रिया, प्रथम सूची चयनित आप दिनांक 18 से लेकर 23 तक जो है आवंटित महाविद्यालय में नामांकन उपरांत अपने द्वारा भरे गए विकल्प हेतु स्लाइड अप विकल्प की सहमति दे सकते हैं, जिनके दूसरे देखिए दूस, दूसरे सूची तैयार करने के समय उनके नाम पर विचार किया जा सकेगा। ऐसे विद्यार्थियों के लिए यह आवश्यक है कि नियमित अवधि 18 से लेकर 23 तक जो है अपना नामांकन चयनित संस्थान में जो है अवश्य करा ले। नामांकन नहीं कराने की स्थिति में उनके नाम पर द्वितीय चरण सूचना पर कोई क्या है कि कोई विचार नहीं किया जाएगा, अर्थात नाम सूची से हटा दिया जाएगा, आवेदन रद्द कर दिया जाएगा। विधि है कि विकल्प नए संस्थान को बदल सकते हैं और ना ही कोई नाकर जोड़ सकते हैं। मतलब यह कहा गया है कि जो बच्चे का जो है फर्स्ट लिस्ट में admission आ गया है तो सर्वप्रथम जो है जिस कॉलेज में है उसमें कॉलेज में admission करवा ले, उसके बाद जो है वो स्लाइड अप करे, तब जो है उनके नाम पर विचार किया जाएगा। और अगर सीट खाली रहे, अगर खाली रहा तो उसको कॉलेज बदल दिया जाएगा। अगर इस तरह से नहीं करते हैं तो उनका नामांकन जो है, नामांकन नहीं, उनका नाम जो है रद्द कर दिया जाएगा। सेकंड लिस्ट में उनका पर विचार नहीं किया जाएगा। अगर ऐसे करते हैं, पहले admission करवाकर तब स्लाइड अप करते हैं, तब जो है आपके ऊपर विचार किया जाएगा। तो ये बातें याद रखिएगा। देखिए साफ तौर पर यहाँ कह दिया गया है, ये बातों को समझिएगा। देखिए ऐसे विद्यार्थियों के लिए आवश्यक है कि दिनांक इतना से इतना तक जो है अपना नामांकन चयनित संस्थान में अवश्य करा ले। नामांकन नहीं कराने की स्थिति में उनका नाम पर जो है द्वितीय चरण में सूची पर विचार नहीं किया जाएगा, अर्थात उनका नाम सूची से हटा दिया जाएगा, याद रखिएगा। और यहाँ पर यह भी बात बोला गया कि ना कि कोई जो है वो बदल सकते हैं संस्थान में, ना ही कोई संस्थान को जोड़ सकते हैं। मतलब जो उनको पहले से ही पंद्रह तीस कॉलेज चुन लिए हैं उसमें कोई परिवर्तन नहीं कर सकते हैं। तो ये बातें जो है बेहद जरूरी है आप सभी लोगों को जानने, जो कि मैंने अभी बताया। इस वीडियो को इतना शेयर करें ताकि सभी बच्चों को जानकारी प्राप्त हो, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं हो, क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट इसमें जानकारी बताई गई है। तो आप सभी लोगों से अनुरोध है वीडियो को शेयर ज़्यादा करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।